हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं Railway Group D एग्जाम को लेकर, यहाँ पे बात करेंगे। लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट जो बातें हैं वो है क्या, अभी जो हाल ही में एक नोटिफिकेशन आपको देखने को बना होगा N R A C T को लेकर, ठीक है, कि N R A C T अब कराएगी Railway Group D का एग्ज़ाम। ये बात सच है, ये बात बिल्कुल सच है कि एन आर ए यानी कि नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी जो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट कराएगी, जिसके आधार पर अब सिलेक्शन होगा। अब इसके आधार पर क्या होगा, एग्ज़ाम होगा। बिल्कुल सही बात है कि Railway Group D का एग्ज़ाम होगा, लेकिन ध्यान रखिएगा ये जो है नियम 2020 का है, ठीक है, 2020 का नियम है, जो कि अब जो भी 2022 से एग्ज़ाम होगा, ठीक है, 2022 से जो भी एग्ज़ाम होगा उस पर ये लागू होगा। यानी कि Railway Group D की जो भी अब इसके बाद से जो भी वैकेंसीज आएगी, यदि रेलवे मीन्स की अगर यहाँ पे बात करें 2022 में, चाहे वो एलपी हो या फिर एसआई हो, ठीक है, रेलवे का एलपी हो, टेक्नीशियन हो, या फिर आपको railway RPF constable SI हो, जो भी वैकेंसी जो रिसेंटली आने वाली है वो हो सकता है अब डेफिनेटली इसी पर, ठीक है, N R A C T के तहत ही एग्ज़ाम होगा। लेकिन अगर मैं बात करूँ Group D का जो वैकेंसी 2019 की है, ये वैकेंसी जो अभी तक कंडक्ट नहीं हुआ एग्ज़ाम इसका, ये होगा, ये पुराने जो सिलेबस थे, पुराने जो तरीके थे उसी के आधार पे होंगे, इसमें कोई N R A C T नहीं होगा। पहला चीज़ तो आपको क्लियर होना जाना चाहिए कि जो एग्ज़ाम Group D का अब होगा, ठीक है, जुलाई में जो हो सकता है, पूरी पूरी संभावना हंड्रेड परसेंट यहाँ पे नोटिफिकेशन के तहत ये मान सकते हैं आप लोग कि जुलाई में डेफिनेटली होगा, ठीक है, जुलाई में डेफिनेटली होगा, तो लेकिन N R C T के तहत नहीं होगा। अब सवाल है कि क्या एग्ज़ाम जुलाई में होगा भी तो कब से होगा? देखिए जुलाई का यहाँ पे उन्होंने कहा था कि सेकंड वीक से मैं पेपर ले सकता हूँ। सेकंड वीक यानी कि सत्रह जुलाई, ठीक है, सत्रह जुलाई के बाद से ये कभी भी एग्ज़ाम कंडक्ट करा सकते हैं। अब ऐसे में आप इंतज़ार नहीं करें कि आपका जो है डेट आएगा तब आप तैयारी करें, नहीं, आपका अगर नोटिफिकेशन में मेंशन है तो आप नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग तैयारी कीजिए, ठीक है, थोड़ा डिले हो या पहले उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपकी तैयारी होनी चाहिए। अब तैयार हो जाएं, ठीक है, परीक्षा के लिए तैयारी अब आपकी होनी चाहिए, क्योंकि Admit Card कभी भी अब जारी हो सकता है, ठीक है, कभी भी जारी हो सकता है। जुलाई में उन्होंने बोल दिया कि भाई पेपर लेंगे, तो हो सकता है कि नेक्स्ट मंथ में आपका इसका कुछ नोटिफिकेशन देखने को बने, ठीक है, कुछ देखने को बने, और कभी भी ये जारी हो सकता है, बिल्कुल जारी हो सकता है। ऐसे में आपका ध्यान रखिएगा Railway Group D का exam N R A C E T के तहत तो हो इस बार होगा नहीं, अगली बार से होगा, ठीक है, तो इस बार होगा नहीं। और पेपर सत्रह जुलाई के बाद से बिल्कुल या सत्रह जुलाई से पहले ही भी हो सकता है, ये बात दिमाग में आप सेट कर ले, ठीक है। अब ऐसे में है कि क्या कट ऑफ आप लोग पूछेंगे, ठीक है, फिर कट ऑफ क्या रह सकता है? कट ऑफ बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा, ऑन एन एवरेज जो उसका कट ऑफ रहता है सौ में सत्तर प्लस सत्तर से अस्सी के बीच में जो कट ऑफ बनता है पीटी के लिए वो बनेगा, बाकी मेरिट के लिए दो चार मार्क्स पाँच मार्क्स आप एक्स्ट्रा रख लेंगे, ठीक है। तो वैसे यहाँ पे कट ऑफ के बारे में भी यहाँ पे जिक्र कर ही लेते, जब बात तो एग्ज़ाम की हो ही रही है, तो चलिए अब देखते हैं कट ऑफ क्या हो सकता है, ठीक है। लेना चाहिए कि क्या था, पहले वाला कट ऑफ क्या था और अब की क्या कट ऑफ हो सकता है, ये बेहद जानना ज़रूरी है। क्यों होता है? क्योंकि आप उसी के अकॉर्डिंग आप क्या करते हैं, प्रिपरेशन करते हैं, उसी के हिसाब से आप स्ट्रेटजी एग्जाम के लिए तैयार करते हैं, ठीक है। अभी भी आप मॉक टेस्ट लगा रहे होंगे तो किन्हीं का पचपन आ रहा होगा, किन्हीं का साठ आ रहा होगा, किन्हीं का सत्तर आ रहा होगा, है ना। तो अपने जोन वाइज के हिसाब से देख लेंगे कि कहाँ पे किस जोन में क्या रहता है कट ऑफ, है ना, उसके अकॉर्डिंग आप काम कर सकते हैं। चलिए अब यहाँ पे हम बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। देखिए अगर हम प्रीवियस की, की कट ऑफ की बात करते हैं, प्रीवियस की कट ऑफ क्या गया था इलाहाबाद में जनरल कैटेगरी से अठहत्तर दशमलव संतावन, ओबीसी में तिहत्तर दशमलव अठहत्तर, एससी में sixty six point nine two और एसटी में फिफ्टी फोर पॉइंट ट्वेल्व। तो कहीं ना कहीं देख सकते हैं कि जो अच्छा ये कौन सा मार्क्स है ये भी समझ लीजिएगा, normalise cut off marks of candidate short listed for physical efficiency test के लिए, है ना। ये फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए नॉर्मलाइज मार्क्स था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देख सकते हैं कि अभी तो सिर्फ पीटी के लिए इस अठहत्तर दशमलव संतावन जनरल कैटेगरी ओबीसी से तिहत्तर दशमलव अठहत्तर कट ऑफ गया। तो देख सकते हैं कि ये मान सकते हैं कि इस बार थोड़े कट ऑफ डाउन रहेंगे, ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसी जो है ज़्यादा है। तो कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट कर सकते हैं इलाहाबाद को जो जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ रहेगा इकहत्तर बहत्तर तिहत्तर के आसपास में होने चाहिए, है ना। अ, अगर बात करें यहाँ पे ओबीसी का तो छियासठ के आसपास में, छियासठ सड़सठ, ठीक है। अ, उसके बाद एससी कैटेगरी की मैं बात करूँ तो तिरसठ के आसपास, एसटी कैटेगरी फिफ्टी वन के आसपास, है ना। ईडब्ल्यू एस की मैं बात करूँ तो जो जनरल कैटेगरी से जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाले थे उनको यहाँ पे इस बार शामिल किया गया है। तो थोड़े से यहाँ पे चीज़ों को समझिएगा, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंसेस देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस उन लोगों को नहीं मिलेगा। तो कहीं ना कहीं ओबीसी और मान के चले कि ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ लगभग सेम सेम रहने वाला है ना। तो चलिए ये तो बातें हो गया, यहाँ पे बात हो गया क्या जनरल कैटेगरी से इलाहाबाद का सेवेंटी वन, ओबीसी का सिक्सटी सिक्स, एससी का सिक्सटी थ्री, एसटी का फिफ्टी वन। आपको इस पर फोकस करना है, ठीक है। प्रीवियस वाले प्रीवियस ईयर वाले कट ऑफ पर जरूर फोकस करना है, ठीक है। चलिए दिल्ली का क्या कट ऑफ रह सकता है, दिल्ली बोर्ड के अगर जो फॉर्म भरेंगे उनका क्या कट ऑफ रह सकता है, तो जनरल कैटेगरी का वही सत्तर तिहत्तर जो है छियासठ ओबीसी, एससी का फिफ्टी नाइन और एसटी का फिफ्टी, है ना। आइए गोरख गोरखपुर की बात करते हैं। देखिए गोरखपुर गोरखपुर का भी जो कट ऑफ बहुत जनरल कैटेगरी का कम नहीं गया था, seventy seven point nine zero गया था cut off, seventy three point two seven OBC का, एससी का sixty four point nine two और एसटी का fifty eight point three five. वहीं गोरखपुर का देख लीजिए यहाँ पे जनरल का इस बार क्या रह सकता है कट ऑफ जो है जनरल कैटेगरी का सत्तर, ओबीसी पैंसठ, एससी फिफ्टी नाइन, एसटी का फिफ्टी थ्री, ठीक है। जयपुर, यहाँ पे जयपुर देख लीजिए प्रीवियस ईयर का अस्सी दशमलव तिहत्तर, ओबीसी का अठहत्तर दशमलव अस्सी, एससी का सत्तर दशमलव ninety nine five nine four, ठीक है, सत्तर दशमलव नौ चार और एसटी का सत्तर दशमलव जीरो आठ।
तो जयपुर का हम ये मान सकते हैं इस बार जो कट ऑफ़ हो सकता है कि लगभग तिहत्तर के आसपास में जनरल ओबीसी की मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे सत्तर, एससी का तिरसठ और इकसठ का सिक्सटी वन, ठीक है। जबलपुर का सेवेंटी टू जनरल, ओबीसी की मैं बात करूँ सिक्सटी एट, एससी का सिक्सटी वन और एसटी का फिफ्टी सेवन। आइए वेस्टर्न से जो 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 वेस्टर्न जोन वाला मुंबई है और सेंट्रल जोन वाला मुंबई, दोनों को देख लेते हैं, वेस्टर्न रेलवे जोन मुंबई और वेस्टर्न रेलवे मुंबई। तो कहीं ना कहीं दोनों जोन में थोड़े से वेरिएशन थोड़े बहुत के एक आध दो नंबर के देखने को मिलेगा। हालाँकि यहाँ पे और जोनों से, ठीक है, ये और जोनों से सबसे कम कट ऑफ यहाँ पे हो सकता है। जैसा कि अगर पिछली बार के पिछले बार के देख लीजिए कट ऑफ, जनरल कैटेगरी का seventy one point nine six किया था, ओबीसी का sixty seven point zero eight, S C का sixty two point eight eight और एस टी का fifty six point five eight. तो इस बार जो रह सकता है कट ऑफ क्या, पैंसठ छियासठ जनरल कैटेगरी, ओबीसी इकसठ बासठ, एससी का फिफ्टी सिक्स फिफ्टी सेवन और एसटी का फिफ्टी वन फिफ्टी टू। कोलकाता वाले देख लीजिए, यहाँ पे कट ऑफ हाई गया था, है ना, यहाँ पे कट ऑफ सबसे ज़्यादा ही गया था, है ना, eighty four point five seven general category, OBC फिर seventy five point seven seven, S C seventy five point six zero, S T fifty nine point seven six. तो कोलकाता रीजन से इस बार जो होगा, जो S E R Kolkata region है और ई आर कोलकाता रीजन, दोनों में देख सकते हैं कि पचहत्तर बहत्तर जनरल, ओबीसी की बात करूँ अड़सठ पैंसठ, एस सी का अड़सठ छियासठ और एस टी का फिफ्टी फाइव फिफ्टी फोर, है ना। तो इस तरह का ध्यान रखिएगा, चीज़ें सिनेरियो हो सकता है। बिलासपुर का अगर इस बार मैं कट ऑफ की मैं बात करूँ तो वही अड़सठ सत्तर के आसपास में जनरल कैटेगरी, ठीक है। ओ ओबीसी की मैं बात करूँ सिक्सटी टू और एस सी की मैं बात करूँ तो यहाँ पे फिफ्टी एट और एस टी का फिफ्टी वन। हुबली का देख लीजिए, यहाँ पे हुबली का कट ऑफ सिक्सटी के आसपास में या सिक्सटी फाइव, सिक्सटी या सिक्सटी टू के आसपास में हो सकता है ना जनरल कैटेगरी। वहीं OBC fifty five fifty six के आसपास में, फोर्टी नाइन या फिफ्टी के आसपास में आपका रहेगा यहाँ पे एस सी और एस टी का फोर्टी एट के आसपास में, है ना। चेन्नई का देख लीजिए कट ऑफ पिछली बार क्या गया था, फिर seventy five point five three है ना जनरल से, ओबीसी से seventy two point six three, S C का sixty five point five six और एस टी का fifty nine point three two. तो इस बार जन चेन्नई का मैं समझ सकता हूँ कि sixty eight general category, sixty two OBC, S C fifty nine और फिर एस टी फिफ्टी सिक्स के बीच में कट ऑफ रह सकता है। सिकंदराबाद का देख लीजिए पिछली बार का कट ऑफ, गुवाहाटी का देख लीजिए यहाँ पे कट ऑफ, है ना, Guwahati Secunderabad general seventy three point seven nine, OBC sixty nine point six nine, S C sixty three point nine six और एस टी का सिक्सटी दशमलव अड़सठ। तो इसलिए यहाँ पे कंपैरिजन कर लीजिए, सिकंदराबाद और गुवाहाटी का भी आप लोग यहाँ पे कट ऑफ देख सकते हैं ना। जैसे कि यहाँ पे गुवाहाटी का है इक्यासी दशमलव नौ, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे चेंज कर लीजिए, इक्यासी दशमलव यहाँ पे नौ था, है ना। वहीं छिहत्तर दशमलव बाईस ओबीसी एस सी इकहत्तर दशमलव उनचालीस और S T sixty one point zero seven, ठीक है। चलिए हाजीपुर का कट ऑफ भी थोड़ा हाई रहेगा, seventy three sixty three, seventy three general, sixty seven OBC, fifty eight S C और फिफ्टी फोर जो है एस टी का हो सकता है कट ऑफ, ठीक है। चलिए भुवनेश्वर की मैं बात करूँ तो यहाँ पे भी कट ऑफ हाई गए थे, seventy seven point eight six general, OBC seventy three point thirteen, S C sixty four point eight two, S T fifty nine point eight three, है ना। तो इस बार का कट ऑफ क्या हो सकता है एज्यूम यहाँ पे कर सकते हैं general, OBC, S C, S T, है ना। पटना, पटना बोर्ड वाले देख लीजिए, पिछली बार का कट ऑफ इक्यासी गया था, general OBC seventy six point five, S C का fifty, sixty five point six four और एस टी का sixty two point two zero. तो पटना का भी, पटना बोर्ड का भी थोड़ा कट ऑफ हाई रहेगा, ध्यान रखिएगा। इस बार general seventy four, S OBC seventy one, S C sixty या सिक्सटी टू के आसपास में और S T fifty eight sixty के आसपास में। रांची का भी देख लीजिए यहाँ पे cut off, Ranchi, Ahmedabad, Bhopal, Bengaluru, Ajmer, general अस्सी दशमलव तीस, यहाँ पे पचहत्तर दशमलव छियासी, Bhopal seventy nine point zero three, Bengaluru sixty six point zero one और Ajmer seventy seven point seven three. ये रहा जनरल का। ओबीसी वाले देख लीजिए यहाँ पे, एस सी एस टी वाले देख लीजिए और कंपैरिजन यहाँ पे मैं इस बार का एक्सपेक्टेड में लिख दिया हूँ, आप लोग देख लीजिए, ठीक है। और वहीं चंडीगढ़ का देख लीजिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ और प्रीवियस का कट ऑफ यहाँ पे इस प्रकार रहा है जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी का, है ना। तो गाइस इस प्रकार जो है आप इस वाले कट ऑफ को जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये जो है ना प्रीवियस ईयर कट ऑफ को जरूर आप एज्यूम करके चलिए इस बार भी, ठीक है। इस बार इसी के अकॉर्डिंग आप तैयारी कीजिए, ठीक है। मॉक टेस्ट अगर आप दे रहे हैं तो आप मॉक टेस्ट की, की जो तैयारी करें इसमें जो नंबर आने चाहिए वो इसी प्रकार आने चाहिए, तभी इस बार आपके सिलेक्शन होने के पूरे पूरे चांसेस हो सकते हैं। क्योंकि ये फिजिकल है, नॉर्मलाइज कट ऑफ मार्क है, पीटी के लिए है।